नमस्कार दोस्तों, मैं अनीता और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel plant lover Anita में। तो वीडियो लेट डालने के लिए सबसे पहले मैं आपसे सॉरी चाहूँगी क्योंकि बहुत दिन से मैंने वीडियो नहीं डाला है। तो उसका रीज़न फ्रेंड्स घर में जो काम चल रहा था उस वही है और बहुत धूल मिट्टी हो गई थी प्लांट्स पे। यहाँ से प्लांट सारे हटा के और जगह इकट्ठे करके रख दिए गए थे तो टाइम भी नहीं मिला मुझे। अभी मैंने अपने प्लांट्स को अच्छे से अपने varanda को क्लीन करके वापस यहाँ अरेंज किए हैं। तो ये क्रोटोन है मेरे जो कि बहुत अच्छे से ग्रो हो रहे हैं अभी। बहुत सारे प्लांट मेरे अभी मैंने यहाँ अरेंज किए हैं और बहुत सारे अभी बाहर पड़े हैं, जिन्हें मैं शिफ्ट करूँगी अभी, देखती हूँ ऊपर कर लूँगी टेरेस पे। तो जो शेड लविंग है और शो वाले प्लांट है, फोलेज वाले, वही मैं कोशिश करूँगी कि अपने बरामदे में रखूँगी और बाकी जो फ्लावरिंग है वो सारे मैं कोशिश करूँगी ऊपर रखूँगी। तो ये मेरे सारे क्रोटोन तो सुबह मैंने इन सबको शावरिंग की थी और ताकि धूल मिट्टी निकल जाए। हल्की हल्की अभी भी है तो इन्हें मैं धीरे धीरे अच्छे से साफ़ करती रहूँगी। क्योंकि प्लांट अगर साफ़ सुथरे ना दिखें, धूल मिट्टी उस पर हो तो अच्छे नहीं दिखते हैं और वो ग्रो भी नहीं कर पाते हैं अच्छे से। तो बहुत झेला है मेरे प्लांट्स ने ये एक दो महीने से पहले ब्रेक लिया था थोड़ा सा, अभी फिर से एक डेढ़ महीना हो गया है काम को चले। तो धूल मिट्टी में प्लांट्स की कंडीशन बहुत ख़राब हो जाती है और प्लांट्स के साथ साथ हमें भी देख के बहुत दुख लगता है। तो मेरे कोई दो से तीन प्लांट जो हैं ख़राब भी हो गए हैं, उनमें से एक अजेलिया था और एक जरबेरा है जो कंडीशन उसकी बहुत ख़राब हो गई है और उसके अलावा है एक ड्रेसिना का प्लांट जो कि ख़राब हो गया है। अजेलिया और ड्रेसिना तो ख़राब ही हो गए हैं, इग्जोरा सॉरी जरबेरा के चांस हैं थोड़े। और ये मेरे बाकी के सारे प्लांट जो कि मैंने ऐसे अभी रख दिए हैं फ़िलहाल के लिए, ये ओवरथिया बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। और इधर ये मेरी वाटर कैबेज बस इतनी सी ही बची है जो अभी ग्रोथ अच्छी कर रही है, तो मैं इसे थोड़ा बड़ा सा पॉट दूँगी जिसमें मैं इसे डालूँगी। अभी तो मैंने इसे बोतल में डाल दिया था क्योंकि बहुत ज़्यादा इसकी कंडीशन ख़राब थी। और ये मेरे बाकी के प्लांट जो कि अभी धूप बहुत तेज़ होने लगी है तो ये शेड में रहेंगे थोड़े से, हल्की हल्की इन पे धूप आती है। और अभी जो टाइम हो रहा था, अभी साढ़े तीन हो रहे थे, तो इस तरफ से धूप अच्छी आ रही थी इनको। और ये ड्रेसिना मार्जिनाटा है, बहुत अच्छे से अभी ये ग्रो हो रहा है। और पोल्का डॉट है, ये मेरा एचवीरिया का प्लांट है, देखिए कितने बड़ा सकुलेंट है ये, बहुत ही अच्छे से इधर इसके बेबी प्लांट भी निकल आए हैं बहुत सारे। और ये डेफनबेकिया के एक इसमें लगाया था मैंने कटिंग, तो बहुत अच्छे से ग्रो हो गया। अभी डेफनबेकिया भी सुधर गई इसकी हालत। इधर ये होवरथिया की दूसरी वैरायटी है, तो इस पर भी बहुत सारे बेबी प्लांट निकले हैं, तो बहुत अच्छा लग रहा है ये भी। और आगे इसकी जो ऑक्सैलिस है तो एक जगह ग्रुप में रखे गए थे प्लांट, लेकिन पता नहीं इस पर वाटरिंग ज़्यादा हुई या क्या। इसकी जो पत्तियाँ हैं ना, साइड साइड से देखिए कितनी ज़्यादा बर्न हुई हैं। धूप तो उस तरफ़ नहीं इतनी आती थी, बस शायद पानी का ही हुआ, जगह चेंज हुई इसकी। तो बहुत सारे ग्रुप में रखे गए थे प्लांट और ऊपर से धूल मिट्टी इनके ऊपर गिर रही थी और बहुत हालत ख़राब थी इनकी। ये ड्रेसिना विक्टोरिया भी बहुत अच्छे से चल रहा है, काफ़ी सुंदर प्लांट है देखिए, कलर ही बहुत सुंदर है इसका। आगे ये मेरा फेवरेट प्लांट है फाइकस का, वेरीगेटेड फाइकस और ये ग्रीन वाला। तो देखिए ग्रीन वाले पे भी कितनी सारी शूट्स आ गई हैं ये और अभी इसको शिफ्ट करने का टाइम भी आ गया है। अभी अपने प्लांट्स के लिए मैं टाइम निकालूँगी, पहले भी निकाल रही थी लेकिन वही ग्रुप में रखे थे तो किसी में पानी ज़्यादा हो रहा था, किसी में कम, कुछ समझ नहीं आ रहा था। और ये ये प्लांट पेंडनस का और इसकी भी पत्तियाँ टिप से बहुत ख़राब हुई थी जो मैंने कट कर दी। और ये ये प्लांट भी कुछ ऐसे ही ग्रो हो रहा है। आगे स्पाइडर प्लांट देखिए कितना प्यारा ग्रो हो रहा है ये। काफ़ी बुशी हो गया है, एकदम भर गया है इस पूरा पॉट। और इसके बाद में ये जो मेरा फाइकस है और ये बड़ा सुंदर अभी हो रहा है। देखिए इस पर भी नई ग्रोथ आ रही है, पत्तियाँ इसकी बहुत अच्छी शेप में है तो काफ़ी सुंदर प्लांट है, हार्डी प्लांट है ये भी। तो जब मैं लाई थी तब इसकी कंडीशन अच्छी नहीं थी और अभी देखिए बहुत सुंदर लग रहा है ये भी। आगे ये मेरा वॉन्डरिंग ज्यू है, अरेका पाम है और ये भी बहुत अच्छे से वॉन्डरिंग ज्यू की कटिंग अभी ग्रो होना शुरू हो गई है, सारी मैंने कट कर दी थी। पूरा पॉट जो है वो ढक चुका था और फिर पत्तियाँ बीच में सूखने लगती हैं तो मैंने कट करके नई लगा दी थी ये कटिंग। ये है इसका बोस्टन फर्न का, तो मेरी बोस्टन फर्न बहुत अच्छे से ग्रो हो रही है अभी, इस पर नई नई जो है पत्तियाँ निकल रही हैं, बहुत ग्रीन लुक दे रहा है ये। और ये रोहियो का प्लांट है, रोहियो ट्रायकुलर, इतना सुंदर लगता है ये भी। इसकी भी मैंने एक दो कटिंग अलग तैयार करी है अभी। और ये मेरा बिगोनिया, तो ये देखिए ये प्लांट भी मेरा बहुत अच्छे से बहुत दिनों से चल रहा है और इसकी ये पत्ती भी जल गई है बीच में से। और इसके आगे है नियॉन पोथोस, तो इसका तो कलर ही बहुत खूबसूरत लगता है, बहुत ही प्यारा। ये भी अभी ग्रो करने लगा है, इस पर भी नई पत्तियाँ आ रही हैं। और इसके आगे जो है प्लांट ये शफलेरा का, ये भी बहुत छोटा प्लांट लाई थी मैं, अभी बहुत अच्छा लग रहा है इसको देख के, बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहा है ये भी, काफ़ी सुंदर प्लांट है ये भी। आगे जीजी प्लांट है जो कि मेरा इंडोर रखा था, तो इस पर भी फ्रेंड्स ओवर वाटरिंग हो गई थी, इसके एक दो बल्ब जो है ख़राब हो गई थी, तो मैंने इसे निकाल के सारे ख़राब बल्ब निकाल के रिपोर्ट किया है दूसरी मिट्टी में और यहाँ रख दिया है बाहर। और ये भी मेरा जो प्लांट है।
थोड़ा अच्छा ग्रो नहीं हो रहा था अंदर तो मैंने इसे बाहर रख दिया है। ये बड़ी पत्तियों वाला मनी प्लांट है, जिसकी कटिंग मैंने पानी में रखी थी और अब इन्हें मैंने रिपोर्ट कर दिया है। इधर ये वाला प्लांट भी मेरा कुछ खास नहीं चलता चल रहा है ये। और ऑक्जेलिस की एक ग्रीन वैरायटी है, इस पर फूल देखिए कितने सुंदर फूल आ रहे हैं, पिंक कलर के छोटे छोटे बहुत सारे फूल आए हैं और काफ़ी बड़ी बड़ी पत्तियाँ हैं इस ऑक्जेलिस की। तो ये इसी प्लांट के साथ इसका कोई बल्ब होगा तो वो निकल आए थे। पहले एक बार तो मैंने इसे उखाड़ के फेंक दिया था, इस बार मैंने रहने दिया। काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है ये। ये मेरा मनी प्लांट तो जो चल रहा है काफ़ी समय से अच्छे से ग्रोथ कर रहा है। अरेका पाम है आगे और ये जो प्लांट है रिबन ग्रास का तो ये भी बहुत अच्छे ग्रो हो रहा है। देखिए, ये ये भी बहुत सुंदर लगता है। कितना सुंदर फॉलिएज है इसका भी। आगे जेड प्लांट है ये और इसके आगे मेरा ये कैटरपिलर वाला प्लांटर है। इसमें मैंने अभी पर्सलेन की कटिंग लगा दी है। आइस फ्लावर अभी स्पेंड हो रहा है तो इसे निकाल दूँगी। आगे वेरीगेटेड फाइकस है तो प्रूनिंग के बाद देखिए नई नई पत्तियाँ जब आती हैं तो बहुत सुंदर लगती हैं। सिंगोनियम का प्लांट जो कि काफ़ी बुशी है तो सिंगोनियम एक ऐसा प्लांट है फ्रेंड्स जो कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है और कोई केयर नहीं माँगता। ये पिंक वाला सिंगोनियम है और ये भी चल रहा है ठीक से। और आगे ये मेरा है सीडम ग्रास का प्लांट तो फ्लावरिंग इस पर जो है काफ़ी होने लगी है अभी। और इसी में ड्रेसिना का प्लांट भी लगा हुआ है एक। इसकी भी पत्तियाँ ज़्यादा हो रही हैं ब्राउन सी, आगे ये अडेनियम है और ये मेरे क्रोटोन है गोल्डन डस्ट। इनकी तो आ, क्या कहें बहुत ही सुंदर सी ग्रोथ हो रही है, बहुत सुंदर लग रहे हैं देखने में। ये देखिए इस वाले को कितने प्यारे कलर आ रखे हैं, तो बहुत प्यारा क्रोटोन है। तो इस तरह से मैंने कुछ सेटअप किया है, बहुत सारे अभी आ, काम बाकी हैं मेरे, आ, कुछ एक प्लांट की रिपोर्टिंग वगैरह। तो कोशिश करूँगी अभी साथ के साथ आपसे वीडियो शेयर करती रहूँ फ्रेंड्स। काम के चलते जो है नहीं टाइम निकल रहा था। तो वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा फ्रेंड्स। Happy gardening.